नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा दुनिया के सबसे तेज हवाई जहाज के बारे में। तो ये है कुछ अपकमिंग प्लेन्स जो हाइपरसोनिक ट्रांसपोर्ट या ट्रैवल को लेकर आ रहे हैं फिर से वापस दुनिया में। जी हाँ, आज से 20 साल पहले तक there used to be planes that could travel at the speed of sound, जिसमें आम नागरिक आप और हम यात्रा कर सकते थे टिकट खरीदकर, लेकिन फिर वो किसी कारणवश बंद कर दिए गए। तो उसका इतिहास क्या है वो भी जानेंगे supersonic travel का, और हाइपरसोनिक सुपरसोनिक जैसे टर्म्स में क्या डिफरेंस होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर ये प्लेन्स आ गए तो आप दिल्ली से न्यूयॉर्क की दूरी केवल एक घंटे के अंदर तय कर सकेंगे, और ये दूरी बहुत ही लंबी है, it is more than 11,000 kilometres. तो हाल ही में जो कंपनीज ये hypersonic travel को लेकर आना चाहती है, इनके प्लेन्स की टेस्टिंग इस वक्त चल रही है और ये कह रहे हैं कि एक घंटे के अंदर हम टोक्यो से न्यूयॉर्क या दिल्ली से न्यूयॉर्क जितनी दूरी को तय कर लेंगे। और इसके अंदर कुछ चाइनीज़ कंपनीज भी आ चुकी हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई प्रोटोटाइप जारी नहीं किया है, केवल एक वीडियो जारी किया है। और कुछ यूरोपियन और अमेरिकन फर्म्स हैं जो मेनली प्रोटोटाइप्स लेकर टेस्टिंग कर रही हैं। तो इन्हीं कंपनीज के नाम के बारे में, इनके एरोप्लेन्स के नाम और टेक्नोलॉजी के बारे में जानेंगे। यूपीएससी साइंस एंड टेक में हमेशा current affairs पूछता है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से देखिए। अगर आप मुझसे या फिर pathfinder से पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आप मेरे वीडियोज़ के अपडेट्स टेलीग्राम चैनल से भी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं और मेरी पूरी pathfinder की टीम आपको लाइव पढ़ाते हैं यूपीएससी एग्जाम के लिए। उड़ान बैच जो शुरू हो रहा है 17 जुलाई यानी कल से, इसमें आपको 900 घंटे की लाइव क्लासेस मिलेंगी, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सभी की तैयारी करवाई जाएगी, टॉपर्स के द्वारा आंसर राइटिंग सेशंस करवाए जाएंगे और ये सब कुछ आपको भारत के सबसे अफोर्डेबल प्राइस 8000 रुपीज़ में अवेलेबल होगा। इस बैच को ज्वाइन करने का लिंक नीचे डिटेल डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट दोनों में दिया गया है। ये हमारी टीम है, ये सभी educators आपको pathfinder यूट्यूब चैनल पर भी पढ़ाते हैं, आप इनसे जुड़िए। हमारा हिंदी माध्यम का चैनल और हिंदी माध्यम का बैच भी आ रहा है, तो बोध बैच 1 अगस्त से शुरू हो रहा है, ये भी आपको सेम प्राइस पर मिलेगा। बाय the way ये सारे प्राइसेस आपको तब मिलेंगे जब आप mahipal कोड का इस्तेमाल करते हैं, वरना वहाँ पर प्राइस वेबसाइट पर कुछ ज़्यादा होगा, उसे पे मत कर दीजिएगा। और जैसा कि हमने वादा किया था कि हम ऑप्शनल्स लेकर आ रहे हैं, तो ज्योग्राफी ऑप्शनल शुरू हो रहा है 1 अगस्त से by Amit Kumar sir, PSIR optional शुरू हो रहा है 15 अगस्त से, वेद सिंह सर इसे लेकर आ रहे हैं, history optional Rinku Singh ma'am लेकर आ रही हैं 15 अगस्त से नया बैच, और एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल भी 15 अगस्त से शुरू हो रहा है। तो 4 ऑप्शनल हम आपके लिए लॉन्च कर चुके हैं, आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी के लिंक्स नीचे डिटेल डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, please go and check them out. अब बात करते हैं हाइपरसोनिक जेट्स की। तो देखिए, जो ये कंपनीज hypersonic jet बना रही हैं, इनका कहना है कि अगर हमारे जेट चालू हो जाते हैं तो हम आपको टोक्यो से न्यूयॉर्क एक घंटे में पहुंचा देंगे। ये दूरी है इस वक्त 11,700 किलोमीटर की, एक काफ़ी कॉमन रूट है। टोक्यो न्यूयॉर्क पे काफ़ी सारे कमर्शियल एयरलाइंस ऑपरेट करते हैं और ये दूरी लगभग न्यूयॉर्क और दिल्ली के जितनी है, सेम है एग्जैक्टली 11,700 किलोमीटर दिल्ली से न्यूयॉर्क की दूरी है। एयर इंडिया की एक टिपिकल फ्लाइट 15 से 16 घंटे के अंदर आपको ये दूरी कवर करती है। तो 15 टू 16 आवर फ्लाइट है और ये दुनिया के कुछ लंबे रूट्स हैं, जैसे हांगकॉन्ग से न्यूयॉर्क या हांगकांग से लंदन, ये फ्लाइट्स लगभग 16, 17, 18 घंटे की होती हैं और ये काफ़ी लंबा समय है। ज़्यादा फ्लाइट्स इस पे ऑपरेट नहीं कर सकती। कुछ चुनिंदा एयरक्राफ्ट हैं इस वक्त जो इतना ज़्यादा फ्यूल लेकर उड़ सकते हैं कि लोग लगातार 16-17 घंटे उड़ सकें।
Not every aircraft is capable of doing that currently. इसीलिए आप देखेंगे कि ज़्यादातर फ्लाइट्स होती हैं 8 या 9 घंटे की, उसके बाद वो कहीं ना कहीं बीच में स्टॉप लेती हैं, फिर आपको कनेक्टिंग फ्लाइट या फिर एक वन स्टॉप वाली जर्नी पूरी करनी पड़ती है। That is mainly due to fuel reasons. अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़कर आपको हाइपरसोनिक ट्रैवल या supersonic travel के बारे में बताऊं, आप पहले ये समझ लीजिए कि एक एवरेज फ्लाइट दुनिया में इस वक्त क्या स्पीड पे ऑपरेट करती है। अगर आप भारत में रहते हैं और एक रेगुलर जैसे दिल्ली मुंबई, दिल्ली चेन्नई या दिल्ली बैंगलोर जैसी फ्लाइट्स को लेते हैं, तो कोई भी एयरक्राफ्ट ले लो, कोई भी कंपनी का प्लेन ले लो, लगभग ढाई से तीन घंटे दिल्ली से चेन्नई की फ्लाइट का लेगा। आप खुद भी चेक कर सकते हैं कई सारी ट्रैवल वेबसाइट्स पर। तो ये दूरी है अप्रॉक्सीमेटली 750 किलोमीटर, 1750 किलोमीटर की दूरी ये तय करती है ढाई घंटे। जो फ्लाइंग टाइम है एग्जैक्टली वो ढाई घंटे का होता है। तो इनकी जो स्पीड है वो अप्रॉक्सीमेटली 700 किलोमीटर पर आवर की होती है। तो नॉर्मली जो कमर्शियल फ्लाइट्स पूरी दुनिया में इस वक्त ऑपरेट करती हैं वो 700 या 800 किलोमीटर के रेंज के अंदर फ्लाई करती हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि सुपरसोनिक क्या होता है और हाइपरसोनिक क्या होता है। तो देखिए, सुपरसोनिक का मतलब है faster than the speed of sound. Sonic का मतलब रिलेटेड होता है श्रवण या सुनने की शक्ति से। तो ध्वनि की गति रूम टेम्परेचर यानी 20 डिग्री सेल्सियस पर होती है 343 मीटर्स पर सेकेंड, जिसे हम किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करें तो वो आ जाता है 1234। याद करने के लिए बहुत ही सिंपल आंकड़ा है 1234, यानी 1234 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से साउंड वेव ट्रैवल करती है। अगर टेम्परेचर को थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर दोगे तो उसमें वेरिएशन आएगा, तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर यह स्पीड आ जाएगी 1192, तो थोड़ी सी कम हो जाती है, 1192 हो जाती है, और इसी को बेसिस माना जाता है मार्क के लिए। अब अगर कोई भी वस्तु ध्वनि की गति से ट्रैवल करती है तो हम इसको पकड़ के चल लेते हैं 1200 किलोमीटर, ना 1234 ना 1192, वैसे एग्जैक्टली 1192 होगा, but for the timing हम इसे 1200 किलोमीटर प्रति घंटा मान लेते हैं। तो अगर कोई भी ऑब्जेक्ट, मान लो कि आपने कोई प्लेन उड़ा दिया 1200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पे, तो हम ऐसा कहते हैं कि ये मार्क 1 की स्पीड पे उड़ रहा है। तो एक्चुअली मार्क एक ऑस्ट्रियन फिजिसिस्ट थे, मैथमेटिशियन थे, उनके नाम के पीछे ये रखा गया है, उनका सरनेम था मार्क। तो मार्क 1 कहते हैं जब कोई वस्तु ध्वनि की गति से ट्रैवल कर रही है। तो उन्होंने ये रेशियो दिया था मार्क, तो उसका कोई किलोमीटर पर आवर जैसा कोई यूनिट नहीं होता है। मार्क नंबर कैसे डिराइव करते हैं, तो Mach 1, Mach 2, Mach 3, Mach 4 ऐसे ऐसे कहते हैं। तो जैसे मार्क 3 अगर मैं कहूँगा तो इसका मतलब हो जाएगा कि कोई वस्तु 3600 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ रही है और ध्वनि की गति क्या हो जाएगी 1200, ठीक है। तो K M P H, K M P H cancel out हो जाता है यहाँ पर, तो इसका कोई भी यूनिट नहीं होता है। मार्क नंबर इज यूनिटलेस, ये बात इंपॉर्टेंट है याद रखना। कभी भी ऐसे मत लिख देना कहीं पर कि मार्क 1 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पे कोई उड़ रहा है, नहीं, Mach 1 is just a number, उसमें कोई यूनिट नहीं होती है। Mach 2, Mach 3, Mach 4 ऐसे ही लिखते हैं। तो कुल मिलाकर ये स्पीड ऑफ साउंड के रिलेटिव होता है, ओके। तो मार्क 1 की स्पीड कहेंगे 1200, मार्क 2 हो जाएगी अप्रॉक्सीमेटली 2400, फिर 3600, इस तरह से होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि देखो 0 डिग्री पर थोड़ा सा वेरिएशन है, 20 डिग्री पर वेरिएशन है, वो टेम्परेचर ह्यूमिडिटी के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है। आप ये 0 डिग्री वाली वैल्यू याद रख लो, इससे आपका काम चल जाएगा। कुछ नहीं याद रह पाता तो 20 डिग्री पर ये 1 2 3 4 तो याद रख ही सकते हो, ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जा सकता है।
तो माक वन की स्पीड होती है इतनी, और अगर कोई भी हवाई जहाज़ इससे फास्ट उड़ता है तो हम कहते हैं कि उसने माक वन का बैरियर तोड़ दिया है। तो मानव इतिहास में पहली बार ये बैरियर तोड़ा गया था अननोइंगली, जानबूझकर नहीं तोड़ा था। यूएस एयरफोर्स के एक पायलट हैं जो कुछ टेस्ट रन्स कर रहे थे, उनका नाम था चक येगर। तो ये जब अपना हवाई जहाज़ उड़ा रहे थे, बेल एक्स वन इसका नाम था, तो उस समय उन्होंने उड़ाते उड़ाते फ्लाइट के दौरान ये बैरियर तोड़ दिया था और एक बहुत बूम की आवाज़ आई थी जिसे सोनिक बूम कहते हैं। तो जब भी ये साउंड का बैरियर टूटता है तो उस समय, यानी कि साउंड की गति से आप ऊपर कोई भी एरोप्लेन को फ्लाई करते हैं तो एक सोनिक बूम आती है, तो उससे पता चला था कि अच्छा इन्होंने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जबकि इन्हें तो पता ही नहीं था अंदर एरोप्लेन में बैठे हुए, बाद में इन्हें मालूम चला था। फिर देखिए इसमें काफ़ी डेवलपमेंट्स होते हैं नाइनटीन फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ जो है उस समय दुनिया में एरोप्लेन्स में बहुत नए नए डेवलपमेंट होते हैं, lot of new airline companies were also coming up. तो 1968 में सोवियत यूनियन ने दुनिया का पहला कमर्शियल पैसेंजर एयरक्राफ्ट लॉन्च किया जो ध्वनि की गति से तेज उड़ता था। इसका नाम था Tupolev T U one four four, one forty four. अब इन्होंने लॉन्च क्यों किया? क्योंकि उस समय 1962 में ब्रिटेन और फ्रांस ने मिलकर एक डील करी थी कि हम दुनिया का पहला कमर्शियल प्लेन लेकर आएंगे जो ध्वनि की गति से तेज उड़ता है। सोवियत यूनियन ने कहा कि हम आपसे पहले कर देंगे, तो 1968 में इन्होंने पहले लॉन्च कर दिया और 1969 में जो सबसे आइकॉनिक Supersonic Plane है वो लॉन्च होता है और इसका नाम था कॉनकोर्ड। तो कॉनकोर्ड जो है ये तुरंत इसके कुछ ही महीनों बाद लॉन्च हुआ था, एक या दो महीने का गैप था। ये कॉनकोर्ड इसका नाम रखा गया था after the bird called Concorde. और इसकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी आइकॉनिक है, इसका एक तीखा सा ये नोज़ है ऐसा। और ये कॉनकोर्ड प्लेन जो है ये 1969 में टेस्ट होता है, 1973 में ये कमर्शियल एयरलाइंस के लिए बेचने के लिए शुरू कर दिया। 73 में आप एक फ्लाइट पकड़ के लंदन से न्यूयॉर्क जा सकते थे इस कॉनकोर्ड एयरक्राफ्ट में। तो देखिए ये वाला प्लेन भी 2200 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पर उड़ता है। तो मार्क टू की स्पीड इसने नहीं तोड़ी थी, मार्क वन तोड़ दिया था। इसकी कैपेसिटी बहुत कम है, 55 पैसेंजर केवल इस एरोप्लेन में आ सकते थे। सेम प्रॉब्लम कहीं ना कहीं कॉनकोर्ड के साथ भी थी। तो ये बहुत ही फास्ट था, लेकिन इसकी डिज़ाइन ऐसी थी कि इसमें ज़्यादा लोग नहीं बैठ सकते, केवल 90 से 100 लोग बैठ सकते थे। और जब ये लैंड करता था तो इसका नोज़ जो है ये एक एंगल पे ड्रूप होता है, तो इसका काफ़ी एक पिक्यूलियर शेप था जिससे ये आसानी से आइडेंटिफाई किया जा सकता है। ठीक है, तो कॉनकोर्ड 1973 से लेकर 2003 तक 30 साल तक कमर्शियली चला था। फ्रॉम 1973 टू 2003 पेरिस से न्यूयॉर्क, लंदन से न्यूयॉर्क, ये वाली फ्लाइट्स तीन जगहों के बीच में ऑपरेट होती थी। कुछ बार बीच में हांगकांग के लिए भी फ्लाइट्स चली थी, बट मेनली न्यूयॉर्क से लेकर लंदन का जो रूट है जो 5600 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है, इसे कॉनकोर्ड हवाई जहाज़ 4 घंटे में पूरा कर देता था। उस समय में दूसरे एयरक्राफ्ट इसको पूरा करने में लेते थे 10 से 12 या 13 घंटे, कई बार 14 घंटे भी लग जाते थे, लेकिन कॉनकोर्ड केवल 4 घंटे में आपको पहुंचा देता था। यानी आप सुबह लंदन में नाश्ता करके दिन में लंच कर सकते हो न्यूयॉर्क के किसी फेमस रेस्टोरेंट में। और कई अमीर लोग यही काम किया करते थे कि सुबह का नाश्ता लंदन में करेंगे, दिन का खाना न्यूयॉर्क में करेंगे और रात का पेरिस में। अब ये मेरा मजाक हो सकता है, कई लोगों को नहीं समझ में आया तो उन्हें बता दूं कि ये बॉर्डर फिल्म का एक काफ़ी आइकॉनिक डायलॉग है और नहीं पता तो छोड़ दो। ठीक है, आगे बढ़ो। 2003 में ये प्लेन बंद क्यों किया गया? तो हमने Supersonic travel इजाद कर लिया था 1960 के दशक में। 73 में तो पब्लिक फ्लाइट्स, सिविलियन फ्लाइट्स चालू हो गई थी, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये वेरी इनएफिशिएंट प्लेन था, बहुत ही इनएफिशिएंट है, ये बहुत तेज़ी से फ्यूल पीता था, इसमें माइलेज बिल्कुल नहीं मिलती थी भाई साहब, और बहुत महंगा टिकट होता था। नाइनटीन नाइंटीज़ में एवरेज टिकट प्राइस थी इसकी छः हज़ार डॉलर।
आज आपको 2023 में न्यूयॉर्क से लंदन जाना हो या लंदन से न्यूयॉर्क जाना हो तो आपको 2000 डॉलर में बढ़िया एयरलाइन में लुफ्थांसा, अमेरिकन एयरलाइन, इनकी टिकट मिल जाएगी। अभी चेक करिए वीडियो बनाने से पहले, ठीक है। तो दो हज़ार, बाईस सौ डॉलर, तीन मतलब पाँच छः हज़ार डॉलर में तो आपको फर्स्ट क्लास का टिकट मिल जाता है। एक एवरेज टिकट प्राइस आज दो हज़ार डॉलर है और 1990 के दशक में इस प्लेन में बैठने का टिकट छः हज़ार डॉलर का था। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इकोनॉमी की थी कि ये प्लेन बहुत महंगा था, इसके अंदर थोड़ा सा रिस्की भी ऑपरेशन था क्योंकि ये इतनी हाई स्पीड पे उड़ता है कि थोड़े एक्सीडेंट के चांसेस ज़्यादा थे। हालांकि कोई एक्सीडेंट हुआ नहीं था, बट देन अगेन अगर कोई छोटा मोटा फेलियर भी हो जाता है इतनी हाई स्पीड पे तो कई तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती थी। एक और प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जो न्यूयॉर्क और लंदन के एयरपोर्ट्स थे वो कंप्लेन कर रहे थे कि भाई साहब जब ये टेक ऑफ करता है ना तो ये एरोप्लेन टेक ऑफ करता है तो एक सोनिक बूम आती है और उसके कारण एयरपोर्ट के आसपास की बिल्डिंग्स के कांच टूट जाते हैं और बिल्डिंग्स के अंदर दरारें आ जाती है। वो सोनिक बूम बहुत डेंजरस है, वो डें-, उसकी इतनी डेंजरस है कि उसके कारण एयर ट्रैफिक ऑपरेशंस हैम्पर होते थे। इनफैक्ट एयरपोर्ट की बिल्डिंग्स के अंदर भी दरारें आनी स्टार्ट हो जाए हो गई थी। तो इसको लेकर एयरपोर्ट्स कंप्लेन करने लगे कि या तो इस हवाई जहाज़ को आप शहर के नज़दीक से मत उड़ाओ, इसको सिटी से 50 किलोमीटर दूर कोई हवाई अड्डा है वहां पर लैंड करवाया करो। तो ये प्रॉब्लम आने लग गई थी। तो धीरे धीरे ये थोड़ा सा आउट ऑफ फेवर हो गया, लोगों को इसमें मज़ा नहीं आने लगा। अल्टीमेटली एक जो स्वाद होता है ना कि अरे 6000 की टिकट रोज़ रोज़ नहीं लेता आदमी, है ना, एक बार ले लेगा, दो बार ले लेगा, फिर लोगों ने कहा कि भैया वो पंद्रह सौ डॉलर वाली टिकट ही ठीक है, भले 10 घंटे में पहुंचेंगे लेकिन पैसा तो बच रहा है उसमें। तो इस तरह से कॉनकॉर्ड धीरे धीरे इकोनॉमिकली फेल हो गया। और ये प्लेन भी छोटा था, एक ये भी प्रॉब्लम थी, इसमें मोस्टली 90 या 100 लोग बिठा सकते थे क्योंकि इसकी बॉडी बहुत ही पतली है। आज के समय एक नॉर्मल सा नॉर्मल हवाई जहाज़ 180 यात्रियों को बिठा लेता है। आप अगर जैसे इंडिगो एयरलाइंस की किसी भी प्लेन में बैठिए, जो एट थ्री ट्वेंटी काफ़ी कॉमन एयरक्राफ्ट है इंडिगो का, अगर आप मतलब स्पाइस जेट इंडिगो सभी इस्तेमाल करते हैं, उसमें 180 लोग आ जाते हैं। 280 300 कैपेसिटी वाले बहुत सारे प्लेन्स आपको डोमेस्टिक कैरियर में उड़ते हुए नजर आ जाएंगे। इंटरनेशनल प्लेन्स अक्सर 300 400 पैसेंजर्स कैरी करते हैं आज के समय। उस समय ये कॉनकॉर्ड तो केवल भाई साहब एक बस जितने यात्री लेकर चलता था, तो 90 लोग तो हमारे यहाँ भारत में बस में बैठ जाते हैं, तो इसीलिए ये इतना एफिशिएंट नहीं था, ठीक है। तो ये भी एक प्रॉब्लम आ रही थी। अब बात करते हैं हाइपरसोनिक की। दोस्तों हाइपरसोनिक का मतलब होता है जब कोई भी एयरक्राफ्ट मार्क 5 से अधिक की स्पीड पर उड़ता है, यानी कि मार्क 1 से लेकर अगर मार्क 4 या 4.8 तक की स्पीड है तो उसे हम कहते हैं supersonic. But if it crosses Mach 5 यानी 6000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ज़्यादा स्पीड क्रॉस हो जाती है तो फिर हम उसे कहते हैं मार्क 5 या हाइपरसोनिक ट्रैवल। अब हाइपरसोनिक ट्रैवल भी 1940s में इजाद कर लिया गया था। तो सबसे पहले एक मिसाइल वी टू मिसाइल या वी टू रॉकेट जो नाजी जर्मनी ने बनाया था वो मार्क 5 की स्पीड को क्रॉस करता था, पर इसमें कोई इंसान नहीं है। अगेन 1960s में यूएस एयरफोर्स ने और नासा ने कुछ ऐसे प्रोटोटाइप्स तैयार किए जो टेस्टिंग के लिए यूज होते थे, उन्होंने ये गति अचीव करी थी। इनफैक्ट 1967 में एक्स फिफ्टीन नाम का एक एयरक्राफ्ट है वो काफ़ी स्पीड पर उड़ा था। फिर एक उसके बाद एस आर सेवेंटी वन नाम का एयरक्राफ्ट है, इन एयरक्राफ्ट्स ने मार्क 3 या मार्क, मार्क 6 तक का भी स्पीड अचीव किया है। तो जैसे ये दोनों मार्क 3 प्लस के लिए बने थे एंड द मैक्सिमम स्पीड जो इसके अंदर टेस्ट करी गई थी वो मार्क 6.7 थी। मार्क 6.7 पे एक पायलट ने टेस्ट किया था इसके अंदर, that is the fastest that man has flown. इससे ज़्यादा गति पर इंसान ने किसी प्लेन को नहीं उड़ाया है। तो ये सारे लेकिन प्रोटोटाइप्स हैं, मोस्टली ट्रेनिंग पर्पसेज या फिर जैसे जासूसी करने के लिए होता था, इनमें कोई मिसाइल्स वगैरह नहीं लदी हुई हैं क्योंकि ये बहुत ही हल्के प्लेन्स होते हैं, ठीक है। पर ये कमर्शियल प्लेन्स नहीं है, इसमें आम आदमी ट्रैवल नहीं कर सकता, ये केवल नासा या यूएस एयरफोर्स ने बनाए थे अपने लिए। अब देखिए कमर्शियल supersonic jet हमने देख लिया, कॉन्कोर्ड था, वैसे ही अब कमर्शियल hypersonic jet बनाने की कोशिश कई कंपनियां कर रही है और इसमें सबसे आगे इस वक्त जो कंपनी चल रही है उनके मैं आपको नाम बता देता हूं। तो बूम नाम की एक कंपनी है, इसका लिटरली नाम है Boom, named after the sonic boom, और इसके जेट का नाम है ओवरचर। नाम बड़ा शानदार है, सारे नाम बड़े शानदार हैं, तो ओवरचर जेट का नाम याद रखिए। हालांकि ये हाइपरसोनिक नहीं है, ये 1.7 मार्क की स्पीड पर चलेगा, तो ये supersonic jet है, ठीक है। और इसको ऑलरेडी 100 एडवांस ऑर्डर आ चुके हैं, इन्होंने अपना प्रोटोटाइप तैयार कर लिया है, काफ़ी टेस्टिंग इनकी हो चुकी है, तो मार्क 1.7 पर ये उड़, उड़ सकता है बड़ी आसानी से। तो इसका नाम है ओवरचर जेट, ये भी एक यूएस बेस्ड कंपनी है। दूसरी कंपनी है डेस्टिनस, जो यूरोप बेस्ड है, उसका ये प्लेन है, लेकिन ये प्लेन थोड़ा छोटा है, इसमें इतने यात्री नहीं आ सकते। तो डेस्टिनस इज यूरोप बेस्ड और ये हाइपरसोनिक है। तो देखिए जो मैंने आपको ओवरचर बताया that is supersonic, लेकिन ये जो नाम बता रहा हूँ डेस्टिनस, हर्मियस और वीनस, ये तीनों कंपनी क्या बना रही है, Hypersonic Plane. तो डेस्टिनस का प्रोटोटाइप आपको मैंने बता दिया, ये डेस्टिनस का प्रोटोटाइप है। सबसे एडवांस इस वक्त काम जिस कंपनी का चल रहा है वो है वीनस एरोस्पेस। तो वीनस एरोस्पेस के प्लेन का नाम है स्टार गेजर, ठीक है। तो स्टार गेजर का लिटरली मतलब होता है ये इतनी ऊंचाई पर और इतनी स्पीड पर उड़ेगा कि आप चांद तारे देख सकते हैं इससे। तो इसके अंदर बैठ के आप गाने सुनिए कि तेरे वास्ते फलक से मैं चांद लाऊंगा और 16-17 सितारे संग मांग लाऊंगा, तो वो गाना इसी प्लेन के लिए बनाया गया है। तो वीनस स्टार गेजर जो है ये प्लेन अभी काफ़ी एडवांस स्टेज में है। अगेन इसकी स्पीड भी हाइपरसोनिक है, it is not a supersonic plane, ये आपको याद रखना है। अब वीनस कंपनी रिलेटिवली बहुत ही नई है, 2-3 साल पहले ही इसका फाउंडेशन हुआ था 2020 में, और अभी ये मार्क 5 मार्क 6 की स्पीड तो अचीव कर चुके हैं और इनका टारगेट है कि मार्क 9 तक अपने प्लेन को उड़ाकर ट्रैवल करें। अगर ये मार्क 9 तक पहुंच गए तो सैन फ्रांसिस्को से टोक्यो, जो अगेन एक बहुत लंबी फ्लाइट होती है, ये कह रहे हैं कि हम केवल इसको 1 घंटे के अंदर पूरा कर देंगे। तो जापान से यूएसए की दूरी 1 घंटे के अंदर आप तय कर सकते हैं, जिसे अभी तय करने में कम से कम 11-12 घंटे मिनिमम लगते हैं। तो इसीलिए ये स्टार गेजर जो है ये कोशिश कर रहा है मार्क 9 पर हम चलें, और इसकी स्पीड बहुत ही हाई होगी। अगर आप कंपेयर करें तो कॉनकोर्ड तो मार्क 2 के आसपास उड़ता था, ओवरचर फिर से मार्क 1.7 पर उड़ेगा, और ये जो हर्मियस और डेस्टिनस हैं ये भी हाइपरसोनिक है, पर ये भी मार्क 5 के आसपास रहेंगे, ज़्यादा मार्क 9 या 10 तक नहीं जाने वाले। So fastest will be Stargazer if it takes off, okay. लेकिन इन कंपनीज में भी सबसे एडवांस प्रोटोटाइप्स इस वक्त ओवरचर का ही है। लेकिन इस स्टार गेजर के सामने भी वही प्रॉब्लम्स आएंगी जो कॉनकोर्ड के सामने आई थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम वही है कि एयरपोर्ट्स प्रॉब्लम देते हैं कि भैया हमारे बिल्डिंग्स, खिड़की, आसपास के जो लोगों के घर हैं उनके अंदर दरारें आ जाती है, दीवारें टूटने का डर रहता है, उसका क्या किया जाएगा। तो स्टार गेजर ने एक बहुत ही इनोवेटिव तरीका निकाला है। उन्होंने कहा कि हम अपने प्लेन में जेट इंजन भी लगाएंगे, जो नॉर्मली अभी इंजन इस्तेमाल होता है उससे टेक ऑफ करेंगे, फिर हाइट पे जाकर वो नया वाला इंजन चालू कर देंगे जो आपको हाइपरसोनिक स्पीड तक पहुंचा देगा। और ये किस हाइट पर फ्लाई कर रहे हैं ये भी आप देखिए। नॉर्मली एक कमर्शियल एयरलाइनर 30 से चालीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर फ्लाई करता है, जिसे हम क्रूजिंग एल्टीट्यूड कहते हैं। ये वाला हवाई जहाज 1,70,000 फीट या 52 किलोमीटर की ऊंचाई पर फ्लाई करेगा और इसमें बैठकर आपको धरती की गोलाई तक नजर आ जाएगी। अब यहां आपसे अगर मैं पूछूं कि क्या ये एक लाख सत्तर हज़ार फीट की ऊंचाई पे स्पेस नहीं आ जाएगा, फिर तो इसमें यात्रा करने वाले लोग अपने आप को एस्ट्रोनॉट कहेंगे। तो इसका आंसर है नहीं। स्पेस की जो बाउंड्री है वो आमतौर पर 100 किलोमीटर मानी जाती है। ये 100 किलोमीटर वैसे कोई फिक्स नहीं है, लेकिन नासा या जितने भी एरोनॉटिकल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो मोस्टली इसको एक्सेप्ट करते हैं। तो इसे कहा जाता है कर्मन लाइन। तो Karman was again a scientist, उसके नाम के पीछे इसको कर्मन लाइन कहा जाता है। 100 kilometre from the surface of earth वो होती है स्पेस की डेफिनेशन। तो जो भी अगर 100 किलोमीटर की हाइट को टच करके आ गया उसे आप कह सकते हैं कि ये स्पेस का यात्री है। तो 100 किलोमीटर पे अभी भी ये नहीं उड़ रहा है, ये 52 किलोमीटर पे उड़ने वाला है। अब इन हवाई जहाज में सबसे बड़ा कॉन्स्ट्रेंट क्या है? इंजन और फ्यूल का। तो इंजन ये लोग नए तरीके के इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टार गेजर कंपनी बनाने वाली वीनस ने कहा है कि liquid propellant rotating detonation rocket engine R D R E type का इंजन हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी ज़्यादातर जो रॉकेट इंजन है वो सब सोनिकली फ्यूल को बर्न करते हैं, जो स्टार गेजर के लिए इनफ नहीं है। स्टार गेजर के लिए इनको बहुत ज़्यादा प्रेशर चाहिए, बहुत ज़्यादा थ्रस्ट चाहिए, और ये थ्रस्ट उन्हें कैसे मिलेगा? जब ये R D R E engine ज़्यादा टेम्परेचर और प्रेशर प्रोड्यूस करेगा compare to a traditional rocket engine. और इसके लिए इन्हें ज़्यादा थ्रस्ट चाहिए और उसके लिए फ्यूल कम करना है इस्तेमाल। अगर फ्यूल ज़्यादा करोगे तो फिर तो वही टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई, आपको बड़े हवाई जहाज़ चाहिए और बड़े हवाई जहाज़ इन्हें बनाने नहीं है because speed has to be fast. तो इसीलिए इन्होंने बहुत सारे इनोवेशंस करे हैं, कई सारी नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करी है जिसके बारे में इन्होंने बहुत जानकारी पब्लिक नहीं करी है। ऑफकोर्स इनकी कुछ प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजीज है, अगर उसको वो बाहर बता देंगे तो फिर कोई भी कॉपी कर लेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये अभी बहुत ज़्यादा डिटेल इसके बारे में बाहर इंजन के बारे में नहीं बता रहे हैं। हो सकता है भविष्य में जानकारी आ जाएगी, जब आएगी तब आपको भी इसके बारे में बता देंगे। अगर आप में से कोई एरोनॉटिकल इंजीनियर है तो हो सकता है कि आप लोगों को इंडस्ट्री के अंदर होते हुए ये जानकारी हो, लेकिन देखिए जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है या मेरी समझ है, जितना मैंने इन कंपनीज के वेबसाइट्स को डिटेल में पढ़ा जाना, तो अभी तक इन्होंने बहुत ज़्यादा जानकारी साझा नहीं करी है, ठीक है। हाँ, एक बात पर इन कंपनीज ने बहुत जोर दिया है कि हम रॉकेट इंजन जो है उसको इस्तेमाल करना चाहते हैं बजाय नॉर्मल जेट इंजन के, कारण कि वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है और इस रॉकेट इंजन को एक्सटर्नल फ्यूल यानी कि ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है। एक्सटर्नल नॉट फ्यूल, फ्यूल को जलाने के लिए जो ऑक्सीजन है वो इन्हें बाहर से नहीं लेनी पड़ेगी, और वैसे भी इतनी हाइट पर ये जो जेट इंजन्स हैं इतना ऑक्सीजन खींच नहीं पाएंगे क्योंकि उस हाइट पर ऑक्सीजन की भी कमी हो जाती है। तो इसीलिए ये रॉकेट इंजन्स को प्रेफर करेंगे, जो जनरली आप देखते हैं P S L V, G S L V इनके अंदर यूज़ किया जाता है, उस तरह का फ्यूल ये इस्तेमाल करने वाले हैं, रॉकेट इंजन्स का ये कंपनीज इस्तेमाल करने वाली हैं। And they will also carry liquid air ताकि अपने इंजन को पावर दे सकें और अंदर बैठे यात्रियों को भी ये हवा दी जाएगी। तो वीनस का प्लान है to swap the jet engine with a rocket engine, और इससे, अ, इनको कुछ और भी फायदे हैं। वरना क्या होता है, जैसे जब ये इतनी स्पीड पर फ्लाई करते हैं तो टेम्परेचर सरफेस का बहुत बढ़ जाता है, जिसके कारण आपको हीट शील्ड बनानी पड़ती है और हीट शील्ड के अंदर वेट बढ़ जाता है। तो इसीलिए ये वाले फ्यूल इस्तेमाल करने से उन्हें हीट शील्ड पर अपना, अ, मटीरियल कम इस्तेमाल करना पड़ेगा। टाइटेनियम जैसे लाइट वेट मेटल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ज़्यादा हैवी नहीं रहेगा प्लेन। और ऑक्सीजन जो पैसेंजर के लिए होगी वो भी कंप्रेस्ड ऑक्सीजन इनको कैरी करनी पड़ेगी ऑफकोर्स, वरना इतनी हाइट के ऊपर बहुत प्रॉब्लम्स आ जाती हैं।
फिर जहाँ तक बात है कंफर्ट या पैसों की, तो देखिए ये ऑफकोर्स बहुत महंगी फ्लाइट होने वाली है, सारी की सारी सीट्स बिजनेस क्लास हैं और इसके अंदर लिक्विड एयर होगी जो 12 पैसेंजर केबिन को काम में आ जाएगी। तो स्टार गेजर तो कह रहा है कि हम तो केवल 12 या 13 लोगों को लेकर जाएंगे और हम चाहते हैं कि ये एक एक्स्ट्रॉर्डनरी एक्सपीरियंस हो। ये आम आदमी डेली अप डाउन के लिए इस्तेमाल करने वाली फ़्लाइट नहीं रहेगी, ये एक बहुत ही स्पेशल फ़्लाइट रहने वाली है जिसके अंदर कम ही यात्री रहेंगे। हाँ, जो आपको मैंने पहला वाला बताया था प्लेन, जिस किस कंपनी का 1.7 मार्क पे उड़ने वाला Overture, they are going to have more passengers, लेकिन ये जो हाइपरसोनिक वाले हैं इनके यात्री थोड़े कम होंगे और प्राइसेस भी काफ़ी ज़्यादा रहने वाली हैं। कॉनकोर्ड के साथ भी यही प्रॉब्लम आई थी कि उसका टिकट छः हज़ार डॉलर का होता था और इसका टिकट तो प्रॉबेबली बहुत ही हाई होगा। मेरा अनुमान है कि तीस चालीस पचास हज़ार डॉलर तक जा सकता है और इतना महंगा टिकट सब लोग बहुत समय तक नहीं अफोर्ड कर पाएंगे। So it will be like a luxury item जो दुनिया के बहुत ही अमीर लोग इस्तेमाल कर पाएंगे। ठीक है, अब ये सारी टेक्नोलॉजी आ कब रही है, तो देखिए 2030 के आसपास तक ये सब कुछ आएगा। और अभी इन्होंने टेस्टिंग के लिए कुछ अमेरिका के रूल्स चेंज करवाए हैं, तो वहाँ का जो एविएशन को रेगुलेट करने वाला सरकारी एजेंसी है F A A, Federal Aviation Authority, US के अंदर ये फ्लाइट्स को रेगुलेट करती है। तो इसके टेस्टिंग मानकों में कुछ बदलाव इन कंपनीज ने अभी रिसेंटली करवाए हैं, जिसके कारण अब ये हाइपरसोनिक फ्लाइट्स को टेस्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले 5-6 सालों के अंदर ये फ्लाइट्स हमारे लिए अवेलेबल होंगी और आप भी टारगेट रखो कि इन्हीं में एक टिकट खरीद कर एक बार आपको भी घूम के आना है। फाइनली जाते जाते आपको बता दूं कि आप हमारे जितने भी ऑप्शनल्स हैं उनको जीएस के साथ कंबाइन करके कॉम्बो में अगर लेते हैं तो आपको 15,000 इसकी कॉस्टिंग रहेगी। मेरे टेलीग्राम चैनल से आप लेक्चर्स की अपडेट्स ले सकते हैं। Unacademy के जितने भी टॉपर्स हैं उनके बारे में सारी डिटेल आपको वेबसाइट पर उनके इंटरव्यूज़ मिल जाएंगे। हमने पर्सपेक्टिव राउंड टेबल सीरीज़ एक स्टार्ट करी है जिसमें हिंदी माध्यम के कई टॉपर्स को हम लेकर आए हैं, उनसे हमने डिटेल चर्चा करी है। Please go and watch that. English medium के टॉपर्स भी हैं उसमें और ये हमारे सभी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जिनसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड इन लिंक के माध्यम से किया जा सकता है। Thank you so much. Please do subscribe to the channel, like the video अगर आपको अच्छा कंटेंट लगा हो। Thank you so much, have a great day.